Class 10 और 12 वाले बच्चों के लिए क्या हम सब बच्चों के लिए एक परेशानी यह है कि क्या हम सभी बच्चों का रिजल्ट जो आएगा cbse वाले बच्चों का, क्या वो फेयर आएगा? ये बहुत चिंता लगा है, क्योंकि जिस प्रकार से cbse के पेपर लीक का मामला से लेकर साथ ही साथ क्वेश्चन पेपर को आंसर जो था वो टीचरों के द्वारा जिस प्रकार से चीटिंग कराया गया, तो क्या हमारे सभी बच्चों को जो class 10 और 12 के cbse के बच्चे हैं, क्या उन्हें इंसाफ मिलेगा? ये एक सवाल या निशान, क्योंकि आप सभी को पता है कि देखिए यहाँ पर पूरा डिटेल भी लगा हुआ है कि cbse का जो पेपर हुआ था तमिलनाडु में स्कूल से, और वो भी कौन शिकायत कर रहा है इसका भी नोट कर लीजिए, school cbse school management association ये इस बात को कह रही है कि स्कूलों के द्वारा से जो पेपर कराया गया वो पूरी तरह से पेपर पहले लीक कराया गया और साथ ही साथ जो है बच्चों को पेपर पहले प्रोवाइड करके एक रूम में बैठा दिया गया है और पूरी तरह से वे पेपर को चीटिंग कराया गया, उन्हें याद करा दिया गया, तब जाके एग्जामिनेशन हॉल में बैठाया गया। ये सबसे बड़ा सवाल है कि अगर इस तरह से पेपर हुआ है तो क्या हमारे एजुकेशन सिस्टम का यही पोजीशन रहेगा? हमारे बच्चे जो ईमानदारी से एग्जाम दिए उन बच्चों को क्या गलती कि बस इतना ही गलती कि उन्होंने ईमानदारी से अपनी पढ़ाई की, अपनी लगन से, अपने टीचरों के द्वारा जो बताए हुए रास्ते, जो सच के रास्ते, उस रास्ते पे चलकर उन्होंने एग्जामिनेशन दिया, यही उनकी गलती है। cbse को इस विषय में बहुत ही स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए। सो स्टूडेंट्स, आपकी क्या राय है वो भी बताइएगा कि क्या term 1 एग्जामिनेशन का कैंसिल करना चाहिए या पेपर को मार्क्स प्रोवाइड कर देना चाहिए, या तीसरा ऑप्शन मेरे हिसाब से कि उन स्कूलों पर एक्शन होना बेहद जरूरी है, जिस प्रकार जो, जो स्कूलों ने जांच करके उन स्कूलों को मान्यता ही खत्म कर दिया जाए, ताकि अभी term 2 बाकी है। लेकिन अभी सबसे बड़ा मसला यह है ओमिक्रोन का केसेस बढ़ते जा रहा है इंडिया में। अगर हमारा ओमिक्रोन के केसेस बढ़ गया तो cbse का ही सर्कुलर कहता है कि बहुत ज्यादा अगर बढ़ गया, ऑनलाइन एग्जाम नहीं कंडक्ट करा सकेंगे, तो term 1 का एग्जाम का जो वेटेज ही बढ़ जाएगा। तो उस समय तो हमारे उन ईमानदार बच्चों का जो 95 प्लस लाने फोड़ने के टारगेट में है कि अगर उन्हें किसी तरह से कमियां रह गई है तो उनको पूरा करेंगे, तो ये तो गड़बड़ वाली बात हो जाएगी ना। तो बहुत चिंता अब, अब हम लोगों को एक शिक्षक होने के नाते, एक पेरेंट्स भी कहीं ना कहीं, तो ये सारे हम लोगों को काफी चिंता आपको लगाए हुए है, टेंशन लग रहा है कि आखिर इन बच्चों का क्या गलती जो इन्होंने ईमानदारी से एग्जामिनेशन दिया और उन स्कूलों को क्यों चंद पैसे के लिए या वो अपने स्टेटस बनाने के चक्कर में बच्चों का पेपर को लीक करके इस तरह से तैयार किया गया कि स्कूलों का अच्छी रिस्पॉन्स जाएगा।
ईमानदारी भी कोई चीज होता है। तो students, we want to justice. हम लोग ईमानदारी से जस्टिस चाहते हैं, न्यायिक रूप से चाहते हैं कि उन बच्चों के साथ न्याय होना चाहिए। होना चाहिए कि नहीं गाइस? तो बताइए आपको क्या लगता है, क्या हम लोगों को न्याय मिलना चाहिए कि नहीं? जिस प्रकार cbse ने क्वेश्चन को पूछा वो तो अलग परेशान किया, लेकिन स्कूलों के द्वारा से इस प्रकार से क्रियाकलाप करा लेना या बच्चों को फायदा पहुंचाने के लिए काम करना, ये कहाँ का इंसाफ है? सो स्टूडेंट्स, जरूर आप बताएं कमेंट्स करके। और काफी अब तो बहुत चिंता है, अब जिस प्रकार से न्यूज आ गई है, अब हम लोगों के लिए, हम टीचरों लोगों के लिए भी बहुत शौक की बात है कि इस तरह का काम स्कूलों के द्वारा कराया जा रहा है cbse एफिलिएटेड स्कूल की तरफ से। सो गाइस, कमेंट्स में लाइक एंड शेयर करें। साथ ही साथ मैं यहाँ पर कहूंगा कि वीडियो को जरूर लोगों तक शेयर करें, ताकि इस बार जो cbse अगर इस मामला को ठंडा करना भी चाहे तो वो ठंडा ना हो। ये बात को इतना फैलाइए कि पेपर लीक हुआ है, आंसर बताया गया है, और वो भी cbse स्कूल मैनेजमेंट एसोसिएशन के द्वारा तमिलनाडु द्वारा लगाया गया है। इतनी तरह से आप इसको न्यूज़ को फैलाइए ताकि cbse इस विषय में कुछ ना कुछ बेहतर काम करेगी, ये हम सबको उम्मीद है। सो गाइस, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। जय हिंद।